Hello everyone, welcome back to our channel Mission Civil Engineering. So आज का जो टॉपिक लेकर आए हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। आपको जो ब्रिक से रिलेटेड क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं इंटरव्यू में, अगर आप आ, किसी गवर्नमेंट का भी दे रहे हो या फिर आप प्राइवेट किसी कंपनी में जाके इंटरव्यू दे रहे हो, तो ब्रिक से रिलेटेड आपको क्वेश्चंस क्या-क्या पूछे जाएंगे इस वाले वीडियोस में आपको बताएंगे। क्लियर है? उससे पहले अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट जाके हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बगल में बेल आइकन का बटन होगा उसको भी ज़रूर प्रेस करें, ताकि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूं तो आपको आप तक जल्द से जल्द पहुंचे। क्लियर है? तो चलते हैं वीडियो में। तो पहला क्वेश्चन हमारा क्या है, पहला क्वेश्चन में आते हैं। तो पहला क्वेश्चन हमारा बोल रहा है what is recommended size of a brick. ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्लियर है? ये हर इंटरव्यू में कुछ पूछा जाता है, बेसिक बेसिक क्वेश्चन है, मतलब कि ब्रिक का साइज़ क्या होता है। तो कितना सिंपल है। तो ब्रिक का साइज़ क्या होता है, 19 इंटू नाइनटीन इंटू नाइन सेंटीमीटर। अब इसको एम एम में कन्वर्ट करते हैं तो एम एम में डायरेक्ट 10 से मल्टीप्लाई कर देंगे, तो यानी कि 190 मल्टीप्लाई बाई 90 मल्टीप्लाई बाई 90। ज़्यादातर लोग एम एम में याद रखते हैं। क्लियर है? तो इसका ये एम एम में आंसर हो गया। क्लियर है? अगर पूछा जाएगा question what is the recommended size of a brick, clear है, वो कितना होता है 190 मल्टीप्लाई बाई 90 इंटू 90 एम एम। क्लियर है? सेंटीमीटर में करेंगे तो 19 इंटू 9 इंटू 9 सेंटीमीटर। क्लियर है? अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या बोल रहा है, a good brick should not absorb more than what percentage of water when soak. Clear? ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन भी बहुत पूछा जाता है। क्या है question, a good brick should not absorb, क्या ऑब्जर्व नहीं करेगा, more than what percentage of water when soak. ठीक है, जब पानी में डालते थे कितना उसका वाटर ऑब्जॉर्व करता है, तो कितना परसेंट, 15%। क्लियर है? ये चीज़ याद रखना आपको। फिर आते हैं नेक्स्ट। तो नेक्स्ट हमारा कितना क्या क्वेश्चन है, which of the following brick is not prefer preferred. तो यानी कि जो किल्न ब्रिक जो अलग अलग तरीके जो ब्रिक आते हैं, तो उसमें क्लैम्प बर्न ब्रिक जो होता है ये इसको यूज़ नहीं किया जाता है। क्लियर है? अब आते हैं next, the compressive strength of the brick should be, क्या बोल रहा है, कितना रहना चाहिए, compressive strength of the brick should be minimum जो रहना चाहिए वो कम से कम इतना तो रहना चाहिए। ठीक है, जब उसका compressive strength test check किया जाए कब तक टूटेगा कितने में जाकर, तो 3.5 न्यूटन पर एम एम स्क्वायर में जाकर वो ब्रिक ब्रेक होना चाहिए। ठीक है, कब तक? जब तक लोड, तब तक आ, कितना लोड तक बेयर कर सकता है, तो वो है मिनिमम 3.5 न्यूटन पर एम एम स्क्वायर। क्लियर है? ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये हर इंटरव्यू में पूछा जाता है। क्लियर है? अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या बोल रहा है, a good brick when dropped from the height of one metre can, अगर हमारा ब्रिक एकदम फर्स्ट क्लास ब्रिक रहेगा तो हमारा ब्रिक अगर फर्स्ट क्लास है, अगर एक मीटर यहाँ से अगर हम गिरा रहे हैं नीचे ब्रिक एक मीटर की हाइट पे, तो हमारा ब्रिक जो है वो ब्रेक नहीं होना चाहिए, वो टूटना नहीं चाहिए, ठीक है, जैसा है वैसे ही रहना चाहिए। क्लियर है? अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या बोल रहा है, what should be observed when a brick is broken. जब ईंटा जब हमारा टूट जाए तो क्या देखना चाहिए, उसका कौन सा सरफेस देखना चाहिए, होमोजीनियस सरफेस देखना चाहिए। क्लियर है? अब coming to the next question, जो नेक्स्ट क्वेश्चन जो हमारा है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये I S code का सवाल है भाई। क्लियर है? I S code बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है, इंडियन स्टैंडर्ड कोड, आपको ये चीज़ याद रखना पड़ेगा। क्लियर है? ब्रिक वर्क का हर एक एक I S code से रिलेटेड हमने वीडियो बनाया है, सीमेंट के लिए कौन सा I S code है, एग्रीगेट, कंक्रीट, स्टील, हर चीज़ के अलग अलग I S code, कौन कौन सा I S code use होता है, वो चीज़ आपको याद करना पड़ेगा। आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा I S code का। क्लियर है? तो इसका पहले बता दें आपको, which I S code gives a code of practice for brick work. Clear है? तो I S double two one two जो है वो हमको ब्रिक वर्क के बारे में बताता है। क्लियर है? अब coming to the next question and the last question, that is which bond brick is laid with its length in the direction of a wall. अगर वॉल का डायरेक्शन है हमारा, वॉल की डायरेक्शन की तरफ है, तो हमारा कौन सा ब्रिक लेड होगा, तो वो हमारा ये कौन सा सरफेस नज़र आ रहा है, स्ट्रेचर। ठीक है, तो हमारा कौन सा बॉन्ड बनाएगा, स्ट्रेचर बॉन्ड बनाएगा। ठीक है, क्लियर है। सो, आज का जो टॉपिक था वो बेसिकली हमारा यही था, इंटरव्यू क्वेश्चन। ये टॉप एट क्वेश्चन है जो ब्रिक वर्क से रिलेटेड आपको इंटरव्यू में पूछे जाएंगे। होपफुली आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। प्लीज़ अगर वीडियो अच्छा लगा होगा तो प्लीज़ लाइक करना चैनल को और शेयर करो एंड सब्सक्राइब करो हमारे चैनल को। So thank you for watching our video. Please do like, share and subscribe to our channel.